हे हेलो वन, मैं हूं आपका अपना भाई Samjha Do Bhaiya और आज के crypto news and bitcoin analysis शुरू करते हैं। कल का वीडियो आपको याद होगा, मैंने पहले ही वार्निंग दी थी भैया हल्के में मत लेना, क्योंकि ये जो 20,000 का लेवल है ना, ये कभी भी आपको टूटता हुआ देखने को मिल जाएगा और जल्दी बीटीसी आपको एटलीस्ट 19,500 से लेकर 19,700 के जोन में देखने को मिलेगा। और हमारे चार्ट्स वगैरह आपने देखे ही होंगे, मैंने अपनी प्रिडिक्शन भी लगभग दो दिन पहले शेयर कर दी थी कि भैया मेरे दो टारगेट है, मैं यहाँ पर शॉर्ट लूंगा और आप इसको प्रिडिक्शन ही मान के चलना, बिकॉज कॉल में इसलिए नहीं कहूंगा क्योंकि कई बार लोग कॉल देखने के बाद में अपनी कुछ एनालिसिस नहीं करते हैं। 20,100, इसके बाद 19,200 और तीसरा हमारा जो टारगेट है वो है 18,300। अब तक बीटीसी ने दो हमारे टारगेट हिट कर चुके हैं, यानी कि बीटीसी कल मैंने थंबनेल पे भी लिखा था 18,000 तक बीटीसी आ सकता है, रुको यहां पर। तो अब यहां पर हम देखेंगे कि क्या बीटीसी 18,000 के लेवल तक भी आ सकता है, क्या इससे भी नीचे आ सकता है। और साथ ही मार्केट से काफी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई है, उनको भी हम देखेंगे। और आज आखिरी रात है, आखिरी दिन है जब आप विदाउट टीडीएस के ट्रेड कर सकते हो। और आज के बाद यानी कि 1 जुलाई से जो टीडीएस एप्लीकेबल होने वाला है, टीडीएस जो अप्लाई होने वाला है, उस पर हमें क्या रणनीति बनानी चाहिए। इसके अलावा जीएसटी से जुड़ी हुई भी कुछ अपडेट्स है, उनके बारे में भी वीडियो में डिस्कशन करेंगे। सीधा वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और अगर आप मेरे एक सब्सक्राइबर है तो अनिवार्य है आपको मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना, बिकॉज भैया मार्केट से जितनी भी इमरजेंसी अपडेट आती है, इंपॉर्टेंट अपडेट आती है, इनफ्लो आउटफ्लो का डेटा, कुछ भी कॉल्स वगैरह, ये सारी फ्री ऑफ कॉस्ट मैं टेलीग्राम पर आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो मस्ट आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना चाहिए, लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे पहले तो हम बात करते हैं बीटीसी की करंट सिचुएशन के बारे में। अच्छा, मैंने मॉर्निंग में आपके साथ इनफ्लो का डेटा, साथ ही एक ब्रेकिंग अपडेट भी शेयर कर दी थी। यहां पर आपको याद हो कि यूएस की एसएससी ने, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ने जो ग्रे स्केल का स्पॉट bitcoin ईटीएफ है उसके एप्लीकेशन को डिनाई कर दिया, यानी कि रिजेक्ट कर दिया कि ना भैया हम इसको अप्रूवल नहीं देंगे। और एक अच्छी बात और हुई कि जो ग्रे स्केल है उन्होंने आ, इसके खिलाफ आवाज उठाई है, लॉसूट फाइल कराया कि भैया ना, ये जो एसएससी ने अभी हमारे खिलाफ एक्शन लिया है या फिर हमारी एप्लीकेशन को रिजेक्ट करा है, ये कहीं ना कहीं गलत है। तो इसके ऊपर उन्होंने लॉसूट भी फाइल करा है, जो कि अपने आप में एक अच्छी बात है कि ग्रे स्केल वैसे भी कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, काफी बड़ा ट्रस्ट है। तो इन्होंने अभी लॉसूट फाइल करा है एसएससी के खिलाफ ही, जो कि अपने आप में ही बड़ी बात है। तो अभी बीटीसी के बारे में बात करते हैं। देखो बीटीसी अभी 18,900 के आसपास ट्रेड कर रहा है। देखो यहां पर जो मुझे लगता है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, हालांकि आपको अपनी रिसर्च भी करना जरूरी है क्योंकि मैं कोई अंतर्यामी नहीं हूं जो मैं कहूंगा सही हो जाएगा। यहां पर बीटीसी काफी अच्छा गिर चुका है, इसके अलावा वॉल्यूम अभी भी मार्केट में है नहीं, नेगेटिविटी फैली हुई है। इसके अलावा आरएसआई भी ओवरसोल्ड, अति ओवरसोल्ड में चल रहा है। यहां पर मुझे लगता है कि बीटीसी हल्के फुल्के पंप के बाद में अगेन डाउन जाने वाला है, कुछ इस तरीके से थोड़ा बहुत यहां पर पंप हो सकता है, इसके बाद हमें अगेन डंप देखने को मिल सकता है।
कल आपको ये मैंने चार्ट शेयर करा था, काफी अच्छा ये चार्ट है, हम फॉलिंग वेज के अंदर चल रहे हैं। यहां पर हम कुछ इस तरीके से एक पाथ अपना सकते हैं। लोग आपको जो प्रेडिक्शन बता रहे हैं ना कि भैया 16,000 तक का लेवल, 14,000 लेवल ये देखने को मिल सकता है, ये तो ये इसी के अकॉर्डिंग है। कुछ इस तरीके से हम फॉलिंग वेज के बॉटम ट्रेंड लाइन के आसपास सपोर्ट ले सकते हैं। और वर्स्ट के सिनेरियो में अगर बीटीसी 12,000 या फिर 13,000 तक भी चला जाता है तो वो यहाँ पर एक ब्रेकडाउन होगा वापस चैनल के अंदर आने के बाद में। ये आपको याद होगा, कल का वीडियो जाके देख लेना। ओके, तो मेन मतलब की बात करते हैं कि बीटीसी यहां से थोड़ा पंप होने के बाद में मुझे अभी भी डंप होने के चांसेस लग रहे हैं, ठीक है। डायरेक्टली डंप होने के कम चांसेस है, थोड़ा बहुत पंप होके या फिर रिटेस्ट होने के बाद में यहां पर डंप हमें अगेन देखने को मिल सकता है। कल एक और अपडेट हमें देखने को मिली थी, वैसे ये अपडेट आपको टेलीग्राम पर ऑलरेडी मिल चुकी थी कि भैया माइक्रो स्ट्रेटेजी ने 480 bitcoin बाय करें जिनकी वैल्यू 10 मिलियन यूएस डॉलर के आसपास की है। मैंने एक लाफिंग इमोजी भी शेयर करा था, मतलब जब भी ऐसा होता है कि माइक्रो स्ट्रेटेजी ट्वीट करती है कि हम कुछ बाय करने जा रहे हैं, वो मेरे सभी रेगुलर व्यूअर्स को पता है और लगभग सभी जितने भी जो क्रिप्टो में काफी टाइम से उनको ये पता होगा। यहां पर जो बाइंग की गई है 480 bitcoin की, बहुत बड़ी बाइंग नहीं है, ओके। और यहां पर जो इनफ्लो का डेटा है वो इससे कहीं गुना है, लगभग 5000 प्लस इनफ्लो का डेटा हमें देखने को मिला है। तो सीधी सी बात है कि बाइंग बहुत कम और सेलिंग बहुत ज्यादा हुई है, जिसकी वजह से मार्केट में डंप तो आना ही था, ये कहीं ना कहीं हमें पहले से ही पता था। इसके अलावा बात करें अगर कुछ न्यूज अपडेट्स के बारे में, तो कल आपको याद होगा हम फेड चेयरपर्सन के बारे में बात कर रहे थे, इन्फ्लेशन के बारे में बात कर रहे थे। तो फेडरल रिजर्व के जो चेयरपर्सन है उन्होंने वार्निंग दी है अपकमिंग इन्फ्लेशन को लेकर कि भैया जिस तरीके से आपने ये इन्फ्लेशन के नंबर देखे ना, ये और आगे बढ़ सकते हैं, तो कहीं ना कहीं इसकी वजह से भी मार्केट में एक नेगेटिविटी फैली, मार्केट डंप का एक फंडामेंटल ये भी एक रीजन हो सकता है। और एक चीज और कि आप इन तीन तारीखों को नोट डाउन कर सकते हो, अपने दिमाग में रखना, जुलाई में तीन काफी बड़े इवेंट होने वाले हैं या फिर काफी इंपॉर्टेंट तारीखें हैं। तेरह जुलाई, तेरह जुलाई को यूएस का जो सीपीआई नंबर है वो रिलीज होने वाला है, जो जून का सीपीआई नंबर है वो जुलाई में तेरह तारीख को आएगा। इसके अलावा 26 से 27 जुलाई को एफओएमसी की अगेन मीटिंग होगी और वो जुलाई में इंटरेस्ट रेट को बढ़ा सकते हैं, कल हमने ये भी डिस्कशन करा था। इसके अलावा यूएस की जो क्वार्टर टू की जीडीपी है वो भी 28 जुलाई को रिलीज होगी, यानी कि कितनी जीडीपी में उतार चढ़ाव आया है, क्या जीडीपी बढ़ रही है या फिर जीडीपी में हमें एक गिरावट देखने को मिली है, इसका डिसीजन भी 28 जुलाई के आसपास होगा। तो 13 जुलाई, 26, 27 जुलाई और 28 जुलाई, ये तीन काफी इंपॉर्टेंट डेज है, तो इनको ध्यान रखना, काफी इंपॉर्टेंट डेट्स है ये। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो मैंने आपके साथ टेलीग्राम पर एक न्यूज अपडेट और शेयर करी थी कि यहां पर आप देख सकते हो कि ब्रेकिंग अपडेट थी कि थ्री एरो कैपिटल जो कि एक लेंडर प्लेटफॉर्म है, उनके ऊपर लिक्विडेशन के लिए कोर्ट ने ऑर्डर दिए हैं। आपने ये रीड कर लिया होगा तो इसके ऊपर मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, अगर नहीं करा है तो टेलीग्राम पे जाके कर लेना। यहां पर एक और अपडेट आई है कि भैया जो सिंगापुर की जो मॉनेटरी अथॉरिटी है उन्होंने फटकारा है थ्री एरो कैपिटल को, उन्होंने काफी इंफॉर्मेशन झूठी दी है कि भैया हम इस इस तरीके से काम कर रहे हैं, हमारे मैनेजमेंट में ये ये है। तो जो सिंगापुर की मॉनेटरी अथॉरिटी है उन्होंने लताड़ा है कि भाई आपने ये जो इंफॉर्मेशन दी है, मतलब थ्री एरो कैपिटल से कहा कि आपने ये सारी इंफॉर्मेशन गलत दी है, हम आपके ऊपर एक्शन ले सकते हैं वगैरह वगैरह। तो ये एक और नेगेटिव अपडेट है थ्री एरो कैपिटल से जुड़ी हुई और इसका असर भी हमें मार्केट पर देखने को मिल रहा है। कुल मिला के बात ये कहीं ना कहीं नेगेटिविटी फैली हुई है। इसके अलावा बाइनेंस ने एक और काफी बड़ी सेलिब्रिटी या फिर टिकटॉक स्टार खेबी लेम के साथ में पार्टनरशिप करिए। ये ये इनके बताए गए हैं कि भैया ये क्रिप्टो एजुकेशन को बढ़ावा देंगे। इसके अलावा एक्सक्लूसिवली खेबी लेम की जो एनएफटी कलेक्शन है वो भी लॉन्च करेंगे और इसके अलावा वेब थ्री के जो मिथ्स है उनको भी ये देखेंगे। तो ये एक काफी पॉजिटिव बात है। बाइनेंस ने क्रिप्टो की एडॉप्शन और इसको प्रमोट करने के लिए एक और सेलिब्रिटी को हायर करा है। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो इस क्रिप्टो विंटर में ये जो अभी आपको बियर मार्केट देखने को मिल रहा है, इसके अंदर कोइनबेस जो है वो यूरोपियन मार्केट में एक्सपेंड कर रही है। यूरोपियन मार्केट में अभी अपने आप को फैला रही है, लाइक यूके में, आयरलैंड में और जर्मनी में ये अभी लाइसेंस वगैरह के लिए आवेदन कर रही है। तो ये एक पॉजिटिव बात है कोइनबेस के यूजर्स के लिए। इसके अलावा बात करें अब इंडिया से आने वाली कुछ अपडेट्स के बारे में, तो एक काफी बड़ा स्टेटमेंट आया है, नेगेटिव स्टेटमेंट है हमारे आरबीआई गवर्नर की तरफ से। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है जब हमारे शशिकांत दास जी गवर्नर साहब ने पहली बार Cryptocurrency के ऊपर कुछ नेगेटिव कहा है। पहले भी काफी कुछ नेगेटिव कह चुके हैं, लेकिन आज के दिन उन्होंने एक और नेगेटिव स्टेटमेंट दिया जो कि हमारे इंडियन क्रिप्टो मार्केट में एक नेगेटिविटी फैलाएगा और जो भी लोग हैं जो कि क्रिप्टो में पहले ही लॉस में चल रहे हैं वो और इससे नेगेटिव हो जाएंगे। लेकिन जितने भी ढीठ होल्डर से, जितने भी समझदार लोग हैं जिनको ब्लॉकचेन क्रिप्टो के बारे में अच्छे से पता है, फ्यूचर के बारे में पता है, उनको पता है कि इस स्टेटमेंट का कोई बेस नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि anything that derive value based on market belief without any underlying is just speculation under a sophisticated name. The government is in the process of finalising a consultation paper on cryptocurrency after gathering input from various stakeholders and institutions. तो वही जो मैं पता है कि ये कंसल्टेशन पेपर के ऊपर बात कर चुके हैं पहले भी, और आगे आने वाले समय में जल्दी इसके ऊपर कुछ, कुछ ना कुछ फाइनल डिसीजन ले आएंगे। साथ ही इन्होंने स्पेकुलेशन के बारे में कहा है कि Cryptocurrency में स्पेकुलेशन चलता है और ये सोफिस्टिकेटेड नेम है, तो इस तरीके से उन्होंने Cryptocurrency को अगेन गैम्बलिंग से भी बदतर कहा है, या फिर उन्होंने क्लियरली इसको डेंजर बोला है कि जो भी इसमें निवेश कर रहे हैं वो भैया डेंजर में जाने वाले हैं। तो अगेन इनकी तरफ से एक नेगेटिव स्टेटमेंट आया है। मुझे नहीं लगता कि ढीठ होल्डर्स को इनसे कुछ फर्क पड़ेगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो कल जीएसटी की मीटिंग हुई थी, आपको याद हो, और इस मीटिंग के अंदर bitcoin, Cryptocurrency इसके बारे में कोई चर्चा ही नहीं हुई, जो कि हमारे लिए तो एक राहत की बात है कि भैया हाल फिलहाल तो जीएसटी जो 28% की बातें की जा रही थी, हाल फिलहाल तो कोई क्रिप्टो के ऊपर जीएसटी वगैरह नहीं लगने वाली है। और आगे आने वाले समय में अगर कोई मीटिंग वगैरह होती है तब वहां पर जो भी अपडेट होगी वो मैं आपको बता दूंगा। हाल फिलहाल तो कोई जीएसटी क्रिप्टो के ऊपर नहीं लगने वाली है। इसके अलावा कल 1 जुलाई है और कल से टीडीएस अप्लाई हो जाएगा।
किस पर होगा वो सब कुछ हमने डिस्कशन कर लिया। आप तो ये ध्यान रखो, स्पोर्ट में कुछ आप सेल वगैरह कर रहे हो तो आपको वहां पर वन परसेंट टीडीएस देना पड़ेगा। फ्यूचर अगर आप Trading करें, फ्यूचर Trading लाइक मैंने आज तो भैया बहुत तगड़ा ही गेम खेला, अगर आप फ्यूचर ट्रेड कर रहे हो तो वहां पर आपको कोई टीडीएस देने की जरूरत नहीं है। जो वन परसेंट टीडीएस है वो सिर्फ स्पॉट ट्रेड के ऊपर लगा हुआ है। और जो आपको भी वीडियोस देखने को मिल रहे होंगे या फिर अगर कोई आपको वीडियो देखने को मिले जिसमें बताया जा रहा हो कि भैया इस इस तरीके से आप टीडीएस बचा सकते हो, तो मैं तो यही कहूंगा देखो अब आप कमा रहे हो, अगर नहीं कमा रहे हो तो वो एक अलग बात है, लेकिन अगर आप ट्रेड करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा रहे हो डेली तो टीडीएस देने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। हालांकि इतना ज्यादा टीडीएस गलत है, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, अगर आप लीगली यहां पर इंडिया में ट्रेड करना चाहते हो, कोई लफड़े में नहीं पड़ना चाहते हो, तो भैया टीडीएस आपको देना ही पड़ेगा। और वैसे भी टीडीएस फिर मिल ही जाता है साल के अंत में, तो ये एक बात थी। तो आप बचने के तरीके अब इतने मत ढूंढिए जिससे कि आप एक नई मुसीबत में पड़ जाए। ओके, तो बस ये कुछ अपडेट्स थी और bitcoin की प्रेडिक्शन थी। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली आपको एक वीडियो को लाइक तो देना ही चाहिए, because आपका एक लाइक मोटिवेट करता है कि हाँ मेरे सभी भाइयों को वीडियो अच्छा लग रहा है और भी ज्यादा, अ, अच्छे से रिसर्च करके आपके लिए वीडियो बनाना चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then जय हिंद, जय भारत।